हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त Biology से जो आपका क्लासेस चल रहा था पाचन तंत्र, उसी को दोस्त कंटिन्यू करेंगे। पिछले क्लास में हमने थ्योरी के सारे टॉपिक आपको कंप्लीट कराए हैं। आज के दोस्त इस वीडियो में आपको एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन, जैसा कि आपको entrance exam में पूछा जाता है, उस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे। तो आज का क्लास दोस्त वेरी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्त, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का इंफॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। जो भी स्टूडेंट थ्योरी का क्लास नहीं देख पाए हैं तो नीचे दोस्त आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, वहां से जाके दोस्त आप क्लासेस को बिल्कुल अच्छी तरीके से देख सकते हैं। चलते हैं दोस्त क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। आज का दोस्त हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो सारे हमारे थ्योरी बेस पे आधारित है। जैसा मैंने आपको पिछले प्रीवियस क्लासेस में थ्योरी जितने भी हमने आपको बताया है पाचन तंत्र से रिलेटेड, उसी से सारे आपको क्वेश्चन यहाँ पे बनाए गए हैं। तो सारे क्वेश्चन को आप लोग ध्यानपूर्वक इसमें समझने की कोशिश करिएगा। पहला दोस्त हमारा क्वेश्चन है कि पाचन क्रिया क्या है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन दोस्त हमने आपको सबसे पहले पार्ट वन में ही कंप्लीट कराया है कि आपका जो पाचन क्रिया है यानी कि जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये आपका क्या कहलाता है। तो ये दोस्त आपका एक प्रोसेस होता है। प्रोसेस में क्या होता है कि जो आपका अपरासरणी खाद्य होता है वो क्या होता है, परासरणी खाद्य में परिवर्तन हो जाता है। किसके द्वारा? वो आपका पाचन एंजाइम के द्वारा। तो ये जो आपका प्रोसेस है, इस प्रोसेस में क्या होता है, भौतिक क्रिया भी होती है और रासायनिक क्रिया भी होती है पाचन क्रिया में। ठीक है, तो दोस्त इसका आपका करेक्ट आंसर होगा जो वो आपका ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि इसमें ऑप्शन ए है आपका भौतिक क्रिया, बी है दोस्त आपका रासायनिक क्रिया। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे, यानी कि ए और बी दोनों ही बिल्कुल यहाँ पे सही है। अगला दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला हमारा सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, सबसे बड़ी लार ग्रंथियां कौन सी हैं? तो हमने दोस्त आपको डिटेल्स में बताया है पूरे लार ग्रंथि के बारे में। जो आपका लार ग्रंथि होती है कितने टाइप की होती हैं, वो आपकी टोटल तीन टाइप की होती हैं। ठीक है, इनका काम क्या है, इनका काम है लार उत्पन्न करना। ठीक है, जिसमें हमारा सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है उसको दोस्त आप लोग नोट कर लीजिए, एक एक पॉइंट आप लोग नोट करिएगा, एक एक क्वेश्चन समझिएगा बिल्कुल आसान शब्दों में। ठीक है, क्योंकि अगर entrance exam में दोस्त ऐसा क्वेश्चन आ गया तो वहां पे आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे और नोट करते हुए चलेंगे तो आपके लिए ज़्यादा ही बेहतर होगा, क्योंकि एग्जाम के समय में दोस्त आप जैसे ही खोलेंगे तो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी लेसन से रिलेटेड। जैसे आपने यहाँ पे बना लिया चैप्टर नंबर थ्री पाचन तंत्र। तो पाचन तंत्र से रिलेटेड जितना पॉइंट मैं बता रहा हूं सारा आप लोग नोट कर लीजिए। एक बार में दोस्त आप देखेंगे आपको सारा चीजें समझ में आ जाएगा। दोस्त यहाँ पे मैंने आपको बताया लार ग्रंथि, तो सबसे बड़ी हमारी जो लार ग्रंथि होती है वो है कर्णपूर्व ग्रंथियां। ये हमारी क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। कहाँ होती है? ये आपका बाह्य कर्ण के नीचे उपस्थित होती है। ये हमारा क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगर हम छोटी की बात करें तो हमारा जो छोटी ग्रंथि है वो क्या है, अधोजिह्वा ग्रंथि। कौन सी है दोस्त? अधोजिह्वा ग्रंथि है, जो कि कहाँ पाया जाता है? ये हमारे मुख गुहा के तल पर खुलता है और ये आपका जिह्वा के नीचे उपस्थित होती है। ठीक है, ये आपका अधोजिह्वा ग्रंथि है, सबसे छोटी। सबसे बड़ी आपका क्या है, कर्णपूर्व ग्रंथियां। ठीक है, ये आपका तीन टाइप का होता है। पहला है आपका कर्णपूर्व ग्रंथिया, दूसरा है अधोमैक्सिला ग्रंथिया, तीसरा है आपका अधोजिह्वा ग्रंथि। ठीक है, तो ये आप लोग जैसे ही नहीं देख पाए हैं तो थ्योरी का भी क्लास आप लोग देखिए, वहां से आपको ज्यादा से ज्यादा अच्छी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। अगले दोस्त यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पे, तो सबसे बड़ी आपका यहाँ पे लार ग्रंथि थी, जिसका हमारा दूसरा नाम है, उसको हम बोलते हैं सब मैक्सिलरी ग्रंथि। क्या है? सब मैक्सिलरी ग्रंथि, जिसको हम बोलते हैं कर्णपूर्व ग्रंथिया। ठीक है, आशा करते हैं क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। अगला दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्त हमारा थर्ड नंबर, अंतःकोशिकीय पाचन पाया जाता है। तो अंतःकोशिकीय पाचन आपका किसमें पाया जाता है? वो आपका अमीबा में भी पाया जाता है, युगलिना में भी पाया जाता है और पैरामीशियम में भी पाया जाता है। तो अतः जो आपका अंतःकोशिकीय पाचन है ये आपका इन सभी में पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अगले दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आपका अंतःकोशीय जो पाचन है, इसमें आपका ढेर सारी भोजन का पाचन से रिलेटेड मैंने आपको पॉइंट उसमें भी कंप्लीट किए हैं थ्योरी में, वहां से दोस्त आप देखेंगे तो सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी था। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं यहाँ पे। अगला हमारा क्वेश्चन है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, बाह्य कोशिकीय पाचन पाया जाता है। तो बाह्य कोशिकीय पाचन किसमें पाया जाता है? वो आपका हाइड्रा में भी पाया जाता है, कॉकरोच में भी पाया जाता है और मनुष्य में भी बाह्य कोशिकीय पाचन पाया जाता है। तो इसका मतलब करेक्ट आंसर क्या हुआ दोस्त, ऑप्शन का डी हो गया कि इनमें से सभी में आपका बाह्य कोशिकीय पाचन पाया जाता है। ठीक है, तो ये चीजें आपका इसमें हो गया। अगले दोस्त हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाकाहारी जंतुओं में आहार नाल प्राय कैसा होता है? तो जितने भी आपके शाकाहारी जंतु होंगे उनका आहार नाल कैसा होगा? वो आपका लंबी होती है। आहार नाल कैसा होता है दोस्त? लंबी होती है। ठीक है, समझ में आ गया दोस्त? यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन का ए हो जाएगा। ठीक है, जो भी आपका शाकाहारी जंतु होंगे उसमें कैसा होगा आपका आहार नाल लंबी होंगी। ठीक है, अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, वास्तविक दांत की उत्पत्ति होती है। तो वास्तविक दांत की उत्पत्ति कहां से होती है? वो आपका डर्मिस से उत्पत्ति होती है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए हो जाएगा, डर्मिस दोस्त इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, ब्रुनर्स ग्रंथियां पाई जाती है। तो ये कहां पे पाई जाती है? ये आपका छोटी आंत में पाई जाती है ब्रुनर्स ग्रंथि। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए हो जाएगा। अगला दोस्त यहाँ पे आठ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है हमारा, लीबर कुहन की दरारें पाई जाती हैं। तो लीबर कुहन की जो दरारें हैं वो हमारा किस में पाया जाता है? तो वो भी हमारा आपका इलियम तथा डिओडियम में पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका भी ऑप्शन का ए हो जाएगा यहाँ पे। अगला दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे। नौ नंबर दोस्त क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, मानव का यकृत होता है। तो मानव का जो यकृत है दोस्त वो कैसा होता है? वो आपका द्विपाली युक्त होता है। कैसा होता है दोस्त? द्विपाली युक्त होता है वो जो आपका मानव का यकृत होता है। ठीक है, आशा करते हैं दोस्त आपको जो भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूं वो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम यहाँ पे। अगला हमारा क्वेश्चन है दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। ग्लीसन का संपुट पाया जाता है। तो ग्लीसन का संपुट किसमें पाया जाता है? वो आपका यकृत में पाया जाता है। किसमें दोस्त? यकृत में पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी हो जाएगा। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। इलेवन नंबर दोस्त क्वेश्चन है यहाँ पे, मानव ग्रहणी में पहुंचने वाली अग्नाशयी रस का एक संघटक है। तो एक संघटक क्या है आपका? ट्रिप्टो ट्रिप्सिनोजन। क्या है दोस्त? ट्रिप्सिनोजन, जो कि मानव ग्रहणी में पहुंचने वाले अग्नाशयी रस का एक क्या है आपका संघटक है। उसका नाम क्या है? ट्रिप्सिनोजन।
अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बारह नंबर दोस्त क्वेश्चन देखते हैं। स्टेंसस नलिकाएं तथा वार्टन्स नलिकाएं संबंधित है, तो ये आपका किससे संबंधित है? तो ये आपका लार ग्रंथि से संबंधित है। किससे दोस्त? लार ग्रंथि से आपका संबंधित है। कौन सा? स्टेंस नलिकाएं और वार्टन्स नलिकाएं, ठीक है, ये आपका दोनों ही आपका लार ग्रंथि से संबंधित है। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आक्षीर वाहिनियों अर्थात लैक्टियल्स का संबंध होता है। तो आपका जो लैक्टियल्स का संबंध होता है ये किससे होता है? वसा अवशोषण से होता है। किससे दोस्त? वसा अवशोषण से होता है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगला दोस्त यहाँ पे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, समस्त पाचन एंजाइम होते हैं। तो जो भी आपके पाचन एंजाइम होते हैं ये क्या होते हैं? ये आपके जल अपघटक होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? जल अपघटक होते हैं जो भी हमारे पाचन एंजाइम होते हैं, ठीक है। करेक्ट दोस्त आंसर इसका ऑप्शन का बी हो जाएगा। अगला दोस्त यहाँ पे फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन को देखते हैं। सारे दोस्त जो भी आपको क्वेश्चन इसमें मिलेंगे सारे थ्योरी में कराए हुए क्वेश्चन हैं। थ्योरी में हमने सारे इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट था हमने सारा कंप्लीट किया है यहाँ पे, ठीक है। जो भी स्टूडेंट नहीं देख पाए हैं तो थ्योरी का क्लास भी आप लोग अटेंड करिए, वहां पे भी आपको देखने को मिल जाएगा ढेर सारे पॉइंट को आपको नोट करने के लिए, उसको भी दोस्त आप लोग बहुत अच्छी से आप देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं दोस्त, यहाँ पे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में लार होती है। तो मनुष्य का जो लार होता है वो कैसा होता है? वो आपका उदासीन होता है। कैसा दोस्त? न्यूट्रल होता है। बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है ऑप्शन का सी यहाँ पे, उदासीन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगले दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सामान्यतः अक्कल दाढ़ कितने वर्ष की आयु में निकलती है? तो ये आपका कितने वर्ष में निकलती है? सत्रह से तीस वर्ष के बीच में आपका अक्कल दाढ़ निकलती है, ठीक है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका भी ऑप्शन का बी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, अग्नाशयी रस होता है। तो अग्नाशयी रस जो होता है वो कैसा होता है? वो हमारा क्षारीय होता है। कैसा होता है दोस्त? वो हमारा क्षारीय होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का ए हो जाएगा। जो अभी हमारा अग्नाशयी रस होता है वो कैसा होता है? क्षारीय प्रकृति का होता है। अठारह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त यहाँ पे, जो हमारा अक्कल डाढ़ है ये कैसे होते हैं? तो ये ये आपका चढ़वक होते हैं। कैसे दोस्त? चढ़वक होते हैं जो हमारा अक्कल डाढ़ होते हैं। करेक्ट आंसर दोस्त आपका ऑप्शन का सी हो जाएगा, यानी कि मोलर्स होते हैं जो हमारे अक्कल डाढ़ होते हैं। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का सी हो जाएगा। अगला दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। मनुष्य में प्रोटीन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? तो जो हमारा प्रोटीन का पाचन होता है वो हमारा आमाशय से प्रारंभ होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है दोस्त? वो हमारा आमाशय से स्टार्ट होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का बी हो जाएगा यहाँ पे। अगले दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से सत्य आमाशय है, इसमें से कौन सा हमारा क्या है, सत्य आमाशय है? तो इसका रूमन करेक्ट आंसर है। क्या है दोस्त? रूमन इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन का ए यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगला दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन है दोस्त, ओमासम अनुपस्थित होता है। तो ओमासम किसमें आपका अनुपस्थित होता है? वो आपका ऊंट में अनुपस्थित होता है। करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का सी हो जाएगा, ओमासम आपका ऊंट में अनुपस्थित होता है। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, वसाओं का इमल्सीकरण होता है। तो वसाओं का जो भी आपका इमल्सीकरण होता है वो आपका किसके द्वारा होता है? बारल लवणों के द्वारा होता है। जो भी हमारा वसा होते हैं उसका इमल्सीकरण किसके द्वारा होता है? बारह लवणों के द्वारा होता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है 23 नंबर क्वेश्चन, लॉर एमाइलेज निम्न में से किसके द्वारा उत्सर्जित होता है? तो ये आपका किसके द्वारा होता है? क्लोरीन के द्वारा होता है, यानी कि Cl के द्वारा आपका क्या होता है, लार एमाइलेज क्या होता है, उत्तेजित होता है। ठीक है, वो आपका किसके द्वारा होता है? क्लोरीन के द्वारा होता है। ऑप्शन का डी दोस्त इसका बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है 24 नंबर क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। पित्त रस में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है? तो हमारा पित्त रस में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है, इसमें क्या है आपका चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है आपका बाइलिन, दूसरा है आपका बिलरुबिन और तीसरा है आपका बिलवर्डिन और चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो पित्त रस में दोस्त आपका इसमें से कोई भी एंजाइम आपका उपस्थित नहीं होता है। तो करेक्ट आंसर दोस्त इसका ऑप्शन का डी हो जाएगा। आशा करते हैं दोस्त आज के इस पूरे वीडियो में जितने क्वेश्चन हमने आपको बताए वो सभी आप तक बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा ताकि क्लासेस का इंफॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके। Thank you.